ओम शांति।
ज्ञान की बातें बड़ी खुशी खुशी से सुनाओ, लाचारी से नहीं। अब ज्ञान सुनाना है तो ऐसे करना है, तो बाप की बात को याद रखना है कि ज्ञान कैसे सुनाना है, kis vidhi se sunana है, फिर सफलता मिलेगी। ये लाचारी ज्ञान नहीं देना है। अब आया है कोई देना पड़ेगा, सुनाना पड़ेगा, ये लाचारीपना है। माना अपने को देह समझकर देह को ज्ञान देंगे तो कौन सा समझ में आ जाएगा, फिर कहीं किसी को कुछ समझ ही नहीं आता है। पर अपने को भी तो इस बात का नशा दिलाना, ये कितना ऊंचा ज्ञान है, कितना ऊंचा ज्ञान है। एक जन्म की बात नहीं है, कई जन्मों की बात है। उसका हिसाब बनाना है, उसके लिए प्रारब्ध बनानी है। सोचो एक जन्म में कोई अच्छे कर्म करता है तो अगले जन्म में पाता है ना उसका फल, और उस जन्म में भी पाता है। पर यहाँ तो जन्मों जन्मों की बात हो रही है कि श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ प्रारब्ध मिले। तो इस ज्ञान का महत्व समझेंगे तो वही दूसरे को समझा सकेंगे। इसीलिए Baba बार बार कहते हैं, जो तुम हो वो समझो ना, फिर जो सामने वाले को भी देखो वो जो है वो देखकर ज्ञान सुना। क्योंकि ज्ञान तो आत्मा को चाहिए, शरीर को थोड़े। आत्मा को ज्ञान चाहिए, समझ आत्मा को चाहिए। अगर आत्मा को समझ आ गया तो मन बुद्धि संस्कार ऑटोमेटिकली श्रेष्ठ कर्म करे। तो अभी हमें कितना अच्छे से समझ में आता है, क्योंकि Baba हमें बड़े प्यार से समझाता है। तो उसी प्यार से फिर दूसरों को सुना, उनको भी समझाओ। Baba प्यार से समझाता है ना, कितना धैर्य रखता है। एक ही बात पर आपको बार बार समझाता है, कितना धैर्य रखता है ना। तो धैर्यता ही सीख लें भगवान से।